नमस्कार दोस्तों, Happy king study GK में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज अपन बात करने वाले राजस्थान की हवेली से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियाँ कि कौन सी हवेलियाँ कहाँ स्थित है। तो दोस्तों इससे पहले बात की जाए तो मैं राजस्थान के महलों से संबंधित वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अगर दोस्तों वीडियो देखना है तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप वीडियो को देख सकते हो। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहला है पटों की हवेली स्थित है। तो पटों की हवेली कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। इसके अलावा बात की जाए तो पटवों की हवेली का निर्माण गुमानचंद बाफना ने करवाया और ये पटवों की हवेली पत्थर की बारीक कटाई, जाली और नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है। और इसके अलावा इसमें हिंदू, मुगल एवं सिंधी और यहूदी स्थापत्य कला का मिश्रण देखने को मिलता है। अगली हवेली है नथमल जी की हवेली। तो नथमल जी की हवेली भी कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। आगे बात करें तो सालिम सिंह सालिम सिंह की हवेली, तो ये भी कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। एक स्थित है दोस्तों, एक है जालिम सिंह की हवेली। तो दोस्तों कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं जालिम सिंह और सालिम सिंह की। तो ये जालिम सिंह की हवेली है झालावाड़ में, जबकि सालिम सिंह की हवेली कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। आगे बात करें तो दोस्तों ईश्वरदास मोदी की हवेली, तो ईश्वरदास मोदी की हवेली झुंझुनू जिले में है। इसके अलावा टिबेड़ा वालों की हवेली कहाँ स्थित है? ये भी झुंझुनू में है। और पोदार की हवेली कहाँ स्थित है? तो पोदार की हवेली नवलगढ़ झुंझुनू में है। तो नवलगढ़ को दोस्तों शेखावाटी शेखावाटी की स्वर्णनगरी कहा जाता है। किसको? नवलगढ़ को। आगे बात करें तो भक्तों की हवेली, तो भक्तों की हवेली भी कहाँ स्थित है? नवलगढ़ झुंझुनू में। रामदेव चोरवानी की हवेली, तो रामदेव चोरवानी की हवेली कहाँ स्थित है? मंडावा झुंझुनू में। इसके अलावा बात की जाए तो दोस्तों मंडावा भित्ति चित्रण के लिए भी क्या है? प्रसिद्ध है। अगली हवेली है सागरमल लाडिया की हवेली, तो ये भी कहाँ स्थित है? मंडावा झुंझुनू में। रामनाथ गोयनका की हवेली, तो ये भी कहाँ स्थित है? मंडावा झुंझुनू में। अगली हवेली है सेठ जयदयाल केडिया की हवेली, तो यह स्थित है बिसाऊ झुंझुनू में। अगली हवेली की बात की जाए तो सोने चांदी की हवेली, दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये सोने चांदी की हवेली कहाँ स्थित है? ये स्थित है झुंझुनू में। झुंझुनू में कहाँ स्थित है? ये मणिसर में, मणिसर में स्थित है। और मणिसर राजस्थान में किसके लिए प्रसिद्ध है? प्रसिद्ध है ये शराब के लिए प्रसिद्ध है मणिसर। आगे बात करें तो नाथूराम पोदार की हवेली, तो नाथूराम पोदार की हवेली है बिसाऊ झुंझुनू में। और बिरला की हवेली कहाँ स्थित है? ये स्थित है पिलानी झुंझुनू में स्थित है।
पुष्य हवेली, तो पुष्य हवेली कहाँ स्थित है? जोधपुर में। और पाल हवेली भी कहाँ स्थित है? ये भी जोधपुर में। पोकरण की हवेली, तो पोकरण की हवेली जैसलमेर में स्थित है। आगे बात करें तो बड़े मियाँ की हवेली, तो बड़े मियाँ की हवेली कहाँ स्थित है? जैसलमेर, जैसलमेर में। और राखी हवेली भी कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। तो जैसलमेर से संबंधित कितनी होगी, कितनी हवेली गई? तीन। कौन कौन सी? पहली पोकरण की हवेली, दूसरी बड़े मियाँ की हवेली, तीसरी राखी हवेली। आगे बात करें तो बागौर की हवेली, तो बागौर की हवेली कहाँ स्थित है? उदयपुर में। तो दोस्तों बागौर की हवेली की बात की जाए तो बागौर की हवेली का निर्माण करवाया था अमरचंद बड़वानी। और इसके अलावा बात की जाए तो बागौर की, बागौर एक सभ्यता स्थल भी है। ये बागौर की हवेली है, जबकि बागौर सभ्यता कहाँ स्थित है? वो स्थित है भीलवाड़ा में। इस बागौर की हवेली में विश्व की सबसे पगड़ी रखी गई है। इसके अलावा ये कठपुतली संग्रहालय भी यहाँ स्थित है। कहाँ पे स्थित है? बागौर की हवेली में। अगली हवेली की बात करें तो पुरो पुरोहित जी की हवेली, तो पुरोहित जी की हवेली कहाँ स्थित है? जयपुर में। चूर सिंह की हवेली, तो चूर सिंह की हवेली कहाँ स्थित है? ये भी जयपुर में स्थित है। और पुंडरी की हवेली कहाँ स्थित है? तो पुंडरी की हवेली भी जैसलमेर में है। और रत्नाकर भट्ट की हवेली कहाँ स्थित है? ये भी जैसलमेर में। तो जैसलमेर, जयपुर में, सॉरी जयपुर में। तो जयपुर से संबंधित कितनी हवेलियाँ हो गई? तो जयपुर से संबंधित चार हवेलियाँ। पहली कौन सी है? पुरोहित जी की हवेली, दूसरी चूर सिंह की हवेली, तीसरी पुंडरी की हवेली, चौथी रत्नाकर भट्ट की हवेली। तो ये चार हवेलियाँ कहाँ स्थित है? जयपुर में। आगे बात करें तो बिनानियों की हवेली, तो बिनानियों की हवेली कहाँ स्थित है? सीकर में। और खेमका तथा गोयनका की, गोयनका सेठों की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है, ये भी कहाँ स्थित है? सीकर में। और परसारी की हवेली कहाँ स्थित है? ये परसारी की हवेली भी ये श्री माधोपुर सीकर में। आगे बात करें तो रामविलास गोयनका की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है चूरू जिले में। और सुराणों की हवेली कहाँ स्थित है? ये भी चूरू में। और मंत्री की हवेली ये भी कहाँ स्थित है? चूरू में। तो चूरू में कितनी हो गई? तीन हो गई। पहली रामविलास गोयनका की हवेली, दूसरी सुराणों की हवेली, तीसरी मंत्रियों की हवेली। ये तीनों कहाँ स्थित है? चूरू जिले में।
आगे बात करें तो पछावतों की हवेली कहाँ स्थित है? बीकानेर में। और सुनहरी कोठी कहाँ स्थित है? तो ये टोंक जिले में स्थित है। दोस्तों सुनहरी कोठी की बात में बात की जाए तो बारे में बात की जाए तो ये दो मंजिला है। दो मंजिला कितनी मंजिला है सुनहरी कोठी? दो मंजिला। तो इसमें पहली मंजिल का निर्माण करवाया था नवाब वजीरुद्दौला ने, जबकि दूसरी मंजिल का निर्माण किसने करवाया था? नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली खान ने। दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा गया था पटवार 2013 में। आगे बात करें तो रामपुरिया की हवेली, तो रामपुरिया की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है बीकानेर में। नाल नालचल टड्डा की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है फलोदी जोधपुर में। झाला की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कोटा जिले में। केसरी सिंह भारत की हवेली कहाँ स्थित है? तो केसरी सिंह भारत की हवेली स्थित है, इसको भारत की जगह भारत कर लेना। तो ये कहाँ स्थित है? शाहपुरा भीलवाड़ा में। भामाशाह की हवेली कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़ में। और जयमल फत्ता की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये जयमल फत्ता की हवेली स्थित है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। आगे बात करें तो मथुरा वालों की हवेली कहाँ स्थित है? तो स्थित है जयपुर में। बैजनाथ रुइया की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है रामगढ़ जयपुर में। दुलीचंद जी की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये चिड़ावा झुंझुनू में स्थित है। और शेख सरिया शेख सरिया जी की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है चिड़ावा झुंझुनू में। और माल जी का कमरा कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है चूरू जिले में। नादीना लॉ प्रिंस की हवेली कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है फतेहपुर सीकर में। दोस्तों इसके अलावा अन्य फैक्ट्स की बात की जाए तो दोस्तों हवेली की नगरी किसे कहा जाता है? जैसलमेर को। हवेली की नगरी किसे कहा जाता है? जैसलमेर को। जबकि हजार हवेली की नगरी किसे कहा जाता है? बीकानेर को। और वैसे बात की जाए तो राजस्थान में हवेली के लिए प्रसिद्ध है, तो राजस्थान में हवेली के लिए कौन प्रसिद्ध है? शेखावाटी क्षेत्र। शेखावाटी क्षेत्र हवेली के लिए क्या है? प्रसिद्ध है। और इसके अलावा बात की जाए तो शेखावाटी क्षेत्र ही राजस्थान में भित्ति चित्रण के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये थे राजस्थान की हवेली से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।